Hi guys, welcome to BE BANKER. स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर की क्लास में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकॉन है उसको दबाना भी ना भूलें, ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। आप कर सकते हैं हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर फॉलो। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बने रहिए वीडियो के एंड तक में, मिलेगा आपको एक सरप्राइज। और हाँ, जैसा कि मैं हर रोज़ पूछती हूँ आपसे एक सवाल, आज का सवाल मिलेगा आपको वीडियो के आखिर में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, by whom was a study titled Environmental Impact of Swachh Bharat Mission on Water, Soil and Food released in June 2019? जून 2019 में जारी Swachh Bharat Mission on Water, Soil and Food के पर्यावरणीय प्रभाव के अध्ययन किसके द्वारा प्रकाशित किया गया है रिसेंटली? तो ये प्रकाशित किया गया है यूनिसेफ के द्वारा। यूनिसेफ जो है वो United Nations International Children's Education Fund, ये इसका फुल फॉर्म है, आपको याद रखना है। 5 जून 2019 को यूनिसेफ द्वारा Swachh Bharat Mission on Water, Soil and Food के पर्यावरणीय प्रभाव नामक एक अध्ययन को जारी किया गया। अध्ययन के अनुसार स्वच्छ भारत पहल से भूजल के प्रदूषण में कमी आई है। अध्ययन के नमूने ओडिशा और बिहार और पश्चिम बंगाल के ओडीएफ और गैर ओडीएफ गांवों से एकत्रित किए गए थे, जो कि ये बहुत बहुत पॉजिटिव बात है, बहुत, और यही पॉजिटिवनेस इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट बनाती है। क्यों? क्योंकि बेसिकली ये जो स्वच्छ भारत अभियान है ये 2014 में लॉन्च किया गया था हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर द्वारा। अभी यूनिसेफ ने इसका एक रिपोर्ट निकाला है कि इसके वजह से, इस कार्य स्वच्छ भारत अभियान के वजह से क्या कुछ इफेक्ट आया है एनवायरनमेंट पे, फूड, वाटर और सॉइल पे। तो डेफिनेटली इसके रिपोर्ट में ये पब्लिश हुआ है कि इसके वजह से भू जल जो है उसके पोल्यूशन में कमी आई है। और ये जो ऑब्जर्वेशन है ये की गई है उड़ीसा, बिहार और पश्चिम बंगाल के ओडीएफ और नॉन ओडीएफ गांव के भूजलों को एकत्रित करके, ठीक है। तो की हाईलाइट्स इसके कौन से हैं? एक, स्वच्छ भारत मिशन, इसके साथ ही स्वच्छ भारत मिशन के डिटेल्स इस क्वेश्चन के साथ बहुत इंपॉर्टेंट दोबारा हो जाते हैं। दूसरा, ये मिशन किसने स्टार्ट किया था, कब स्टार्ट किया था, किसने इसकी रिपोर्ट पब्लिश की है और रिपोर्ट में क्या है, ये चारों की हाईलाइट्स हैं इस क्वेश्चन के, तो डेफिनेटली आपको याद ही रहनी ही चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। Housing and urban affair minister launch Swachh, Swachh Survekshan League 2020 in June 2019। Who is the union housing and urban affairs minister? आवास और शहरी मामलों के मंत्री जून 2019 में स्वच्छ सर्वेक्षण लीग का शुभारंभ किया। केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री कौन हैं? तो ये मंत्री हैं हरदीप पुरी जी। तो आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप पुरी ने 1 जून 2019 को स्वच्छ सर्वेक्षण लीग 2020 की शुरुआत की। यह 2019 के तीन तिमाहियों और 2020 के अंतिम तिमाही में आयोजित किया जाएगा। लीग के परिणाम स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 का हिस्सा बनेंगे। शहरी भारत के वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण एवं पांचवा संस्करण जनवरी फरवरी 2020 में भी आयोजित किया जाएगा। तो ये भी कुछ हद तक उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। ये बेसिकली अर्बन अफेयर्स मिनिस्टर हैं। अर्बन एरियाज में जो स्वच्छ सर्वेक्षण वाला जो बेसिकली ये काम होगा, जैसा कि बीच में प्रधानमंत्री जी ने ये योजना भी निकाली थी कि आपका शहर कितना साफ साफ है, उसकी लिस्टिंग वगैरह की गई थी, तो उसी से मिलता जुलता ये भी एक निकाला गया है इसको, जो कि अभी जून के थ्री मंथ्स क्वार्टर में होगा और फिर ट्वेंटी ट्वेंटी में भी इसका आयोजन किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। In June दो two thousand nineteen which of the following announced its partnership with Motherhood Hospitals, a comprehensive network of women and children hospital. जन जून 2019 में निम्नलिखित में से किसने मातृत्व अस्पतालों, महिलाओं और बच्चों के अस्पतालों के व्यापक नेटवर्क के साथ अपने साझेदारी की घोषणा की है? ये घोषणा की गई है बजाज फिनसर्व द्वारा। बजाज फिनसर्व ने मातृत्व अस्पतालों, महिलाओं और बच्चों के अस्पतालों के व्यापक नेटवर्क के साथ अपने साझेदारी की घोषणा की है। साझेदारी सभी मातृत्व अस्पतालों में मरीजों को बजाज फिनसर्व से लाइफ केयर फाइनेंस का लाभ उठाने में सक्षम बनाएगी, जो उनके चिकित्सा और कल्याण के बिलों को ब्याज मुक्त ईएमआई वित्त ऋण में परिवर्तित करता है। तो बेसिकली बजाज फिनसर्व द्वारा ये लॉन्च की गई एक नई आ, कह सकते हैं स्कीम है, जिसमें जिसमें बजाज फिनसर्व ने जो मदरहुड मदर मैटरनिटी केयर वाले हॉस्पिटल्स हैं और चाइल्ड केयर वाले जो हॉस्पिटल्स हैं उनके साथ इन्होंने साझेदारी की है, जिसके तहत आ, बहुत बार क्या होता है हमारे देश में, बेसिकली हर जगह पे ये चीज़ होती है कि विमेन हेल्थ केयर को लेकर के उतनी जागरूकता नहीं है, बच्चों के हेल्थ केयर को लेकर के उतनी जागरूकता नहीं है। मटर्निटी मतलब जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं उनकी हेल्थ कई बार रिस्क फैक्टर में आ जाती है, तो उन सारे बेसिकली पैसों की वजह से ये सारी चीज़ें कई बार देखी जाती हैं, ऐसा होता है। तो उस चीज़ों को ठीक करने के लिए बजाज फिनसर्व में बेसिकली फाइनेंस करेंगे आपको उस वक्त, ऋण देंगे आपको, जो कि ईएमआई मुक्त मतलब इंटरेस्ट मुक्त होगी, इंटरेस्ट रहित होगी, ताकि हर किसी को एक ढंग का एक अच्छा स्वच्छ और साफ़ सुथरा अच्छा हॉस्पिटल मिल सके और केयर हो सके और कोई भी इलाज ना होने की वजह से अपनी जान किसी को ना गंवानी पड़े। चलिए बढ़ते हैं आगे। Which of the has have been included in the second schedule of RBI Reserve Bank of India Act in June 2019? June 2019 में भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम के दूसरी अनुसूची में कौन सी कौन सी या कौन कौन को शामिल किया गया है, किसको शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है कुकमिन बैंक और फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक, इन दोनों बैंक्स को आरबीआई के एक्ट में शामिल किया गया है, reserve bank of India act में शामिल किया गया है। ये शामिल किया गया है जून 2019 में।
फिन स्मॉल केयर बैंक और कुकमिन बैंक को भारतीय रिजर्व बैंक के अधिनियम की दूसरी सूची में शामिल कर लिया गया है। बैंक अब जमा के प्रमाण पत्र जारी कर सकते हैं और प्रतिस्पर्धा ब्याज दरों पर इंटर बैंक उधार लेने के लिए पहुंच प्राप्त कर सकते हैं। वे नए स्रोतों जैसे सरकार, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम, कॉरपोरेट आदि से भी जमा मतलब सेविंग्स प्राप्त कर सकते हैं। तो बेसिकली ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि ये current affairs और बैंकिंग अवेयरनेस दोनों का मिला जुला बिल्कुल मिक्सचर है। तो अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन तो आपके लिए बिल्कुल इस बार लाइफ सेविंग साबित हो सकता है कि Reserve Bank of banking awareness basically guys Reserve Bank of India के एक्ट्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो ये भी उसी एक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है कि दो नए बैंक्स को इन्होंने अपने एक्ट में अपनी दूसरी सूची में इन्होंने शामिल किया है। वो दोनों बैंक के नाम आपको याद होने चाहिए, क्या-क्या उनको पावर्स मिल गई हैं वो आपको याद होने चाहिए, किस में इंक्लूड हुए हैं ये याद होने चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। Which bank has conducted the first e-auction of forest produce in Dhanora Mahasangh in Maharashtra in June 2019? किस बैंक ने जून 2019 में महाराष्ट्र के धनोरा महासंघ में वन उपज की पहली ई नीलामी आयोजित की है? तो ये ई नीलामी आयोजित की गई है यस बैंक द्वारा। यस बैंक ने ये ई नीलामी आयोजित की है। यस बैंक ने महाराष्ट्र में धनोरा महासंघ में वन में उपज की पहली ई नीलामी आयोजित की है। ऑनलाइन नीलामी प्रभावी और पारदर्शी मूल्य खोज की सुविधा के उद्देश्य से माल की ऑनलाइन खरीद को सक्षम बनाती है। यस बैंक ने कहा कि यह अप्रैल के तहत किया गया था। एआरटी दृष्टिकोण के साथ साथ उनके फिनटेक पार्टनर्स पास टेक्नोलॉजी द्वारा इन दोनों का ही बेसिकली डिसीजन था, कॉमन डिसीजन था, जिससे ये ई ऑक्शन जो है ये किया गया है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Who has been elected as the prime minister of Thailand in June 2019? June 2019 में थाईलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? प्रत्युत चान ओचा इनका नाम है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज अभी इलेक्शंस हमारे कंट्री में हुए हैं तो और फिर थाईलैंड में हुए। थाईलैंड जो है पड़ोसी पड़ोसी देश है हमारा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उस लिहाज से थाईलैंड की नई संसद ने नए सैन्य सरकार प्रमुख प्रथुत चान ओचा को देश के नया प्रधानमंत्री चुन लिया है। प्रतुत की नियुक्ति अब आधिकारिक हो जाती है जब वह राजा महा वज्रालोंगकोर्न द्वारा समर्थित होते हैं। प्रथुत चान ओचा एक सेवानिवृत्त सेना जनरल हैं और उन्होंने पाँच साल पहले थाईलैंड में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व भी किया था। तो ये बेसिकली आप कह सकते हैं इसको कि बेसिकली वहाँ के राजा का इनको सपोर्ट है तो ये जीत ही जाते हैं, मतलब आधिकारिक हो जाती है इनकी जीत। और पाँच साल पहले बेसिकली आर्मी के साथ तो आर्मी वाला जो है वो मतलब पॉलिटिकल सिनेरियो काफ़ी अजीब था वहाँ पे, तो इन्होंने तख्ता पलट हो गया था बेसिकली पॉलिटिकल, और तब उन्होंने इस मुहिम की जो है वो लीडरशिप की थी इन्होंने, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो इनसे रिलेटेड हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तो इनका नाम है, आपको डेफिनेटली ये नाम याद होना चाहिए।
चलिए बढ़ते हैं आगे। Who was appointed as the head of Tekanpur based BSF academy in June 2019? June 2019 में टेकनपुर स्थित बीएसएफ एकेडमी के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है एस एस छाहर जी को। एस एस छाहर जी को बीएसएफ टीकनपुर हेड के रूप में नियुक्त किया गया है। बीएसएफ टीकनपुर हेड के बारे में थोड़ा बता दूं, BSF basically border security force है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की एकेडमी टीकनपुर में है, जहाँ पे जो लोग बीएसएफ के लिए सिलेक्ट होते हैं उनको वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है। तो वहाँ पे हेड के रूप में एस एस छाहर जी को नियुक्त किया गया है। जून एक उन्नीस सौ तिरासी बैच के बीएसएफ के कैडर अधिकारी एस एस छाहर को टिकनपुर स्थित बीएसएफ एकेडमी के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। छाहर कैडर के तेरहवें अधिकारी हैं, जिन्होंने छह वर्षों बाद पचास से अधिक वर्षों के इतिहास में संगठन के दूसरे शीर्ष को पद पर उतारा, शीर्ष पद पर उतारा गया है। छाहर आगरा के निवासी हैं और एम एम एस सी भौतिक्स में स्वर्ण पदक विजेता भी हैं। तो छाहर से रिलेटेड बेसिकली वो कौन से कैडर से हैं? एक जून उन्नीस सौ तिरासी के बैच से हैं, वो खुद भी बीएसएफ सर्विंग ही है। काफ़ी शीर्ष पद उन्हें अभी मिला है और आगरा के निवासी हैं और स्वर्ण पदक विजेता भी हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। The Dash Metro has become the first ever project in the country to receive power generated from a waste to energy plant. Dash कूड़े से ऊर्जा संयंत्र से उत्पन्न बिजली प्राप्त करने वाली मेट्रो देश की पहली परियोजना बन गई है। तो दिल्ली मेट्रो इसका नाम है। दिल्ली मेट्रो जो है वो ऊर्जा से, कूड़े से ऊर्जा संयंत्र से बिजली उत्पाद करके चलने वाली जो है वो बेसिकली कंट्री की सबसे पहली ये प्रोजेक्ट बन गया है। दिल्ली मेट्रो देश का पहला ऐसा प्रोजेक्ट बन गया है जो कचरे से ऊर्जा बनाने वाली ऊर्जा प्राप्त करने वाला आ, मतलब करने वाला है। दिल्ली मेट्रो ने गाजीपुर में स्थापित 12 मेगावाट क्षमता के कचरे से ऊर्जा संयंत्रण से 2 मेगावाट बिजली ऑलरेडी प्राप्त करना इन्होंने शुरू कर दिया है। East Delhi Waste Processing Company Limited E D W P C L द्वारा स्थापित अपशिष्ट से ऊर्जा संयंत्र, ये ये कंपनी का नाम है जिनसे इनको मिल रहा है ये ऊर्जा। बेसिकली कचड़े से ऊर्जा उत्पादन करके मेट्रो को दौड़ाया जा रहा है, मतलब मेट्रो चल रही है। तो दिल्ली मेट्रो तो अपने आप में one of the top metros in the world है और इंडिया में तो नंबर वन पे है ही दिल्ली। तो ये एक और चांद लगा देता है दिल्ली के इस, दिल्ली मेट्रो के इस सक्सेस के पीछे कि अब जो है वो नॉर्मल बिजली के खपत से नहीं बल्कि कूड़े से उत्पादित की हुई जो बिजली है उसके मदद से ये चल रहे चलेगी अब। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। The report on benchmarking India's payment systems was released by dash in June 2019। Benchmark India's payment system पर रिपोर्ट जून 2019 में डैश द्वारा जारी की गई। तो ये रिपोर्ट जो है आरबीआई ने जारी की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जारी की। हर साल Reserve Bank of India benchmarking India's payment systems पे बेस्ड एक रिपोर्ट जारी करती है।
चार जून 2019 को आरबीआई द्वारा बेंचमार्किंग इंडियाज पेमेंट सिस्टम पर रिपोर्ट जारी की गई। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में एक मजबूत नियामक प्रणाली और खुदरा भुगतान प्रणाली है, लेकिन कागज़ की मात्रा को कम करने के लिए और अधिक प्रयासों की आवश्यकता अभी भी है। देश में आवश्यक कानून के प्रति व्यक्ति के प्रचलन में नकदी जैसे क्षेत्रों में ये मजबूत है। तो बेसिकली आरबीआई इसमें बताती है कि भारत का जो ट्रांजैक्शन सिस्टम है, लेन देन का जो आधार है, उसका बेंचमार्क क्या है। हर साल आरबीआई इसके, इस पे बेस्ड एक रिपोर्ट निकालती है और इस साल के, इस साल चार जून 2019 को आरबीआई ने ये रिपोर्ट निकाली जिसमें ये कहा गया कि काफ़ी मजबूत है हमारा जो लेन देन का जो सिस्टम है वो काफ़ी मजबूत है, लेकिन अभी भी कागज़ का इस्तेमाल कुछ ज़्यादा ही होता है। तो इसको रिड्यूस करने के काम में और भी ज़्यादा और मतलब मेहनत की ज़रूरत है और भी ज़्यादा चेंजेस लाने की ज़रूरत है ताकि डिजिटलाइजेशन ज़्यादा से ज़्यादा हो और जो कागज़ की खतप, खपत है वो कम से कम हो। कागज़ की खपत कम होगी तो जंगल कम कटेंगे और ग्लोबल वार्मिंग पे प्रभाव जो है वो और कम होगा। ठीक है, तो इस पे आरबीआई ने ये रिपोर्ट निकाली है। चलिए बढ़ते हैं आगे। With which of the following has Ashok Leyland partner for vehicle loans in June 2019? June 2019 में अशोक लीलैंड ने वाहन ऋण के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ भागीदारी की है? तो ये भागीदारी अशोक लीलैंड ने की है सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ। जैसा कि आप सभी को पता है कि अशोक लीलैंड जो है वो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ बनाने बनाने वाली कंपनी है, बेसिकली मशीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो बड़ी बड़ी क्रशर्स और वोल्वो बसेस और ट्रक्स बनाती है। इन्होंने पार्टनर किया है सर्वोदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ, जो कि अब अपने कस्टमर्स को लोन देगी इन गाड़ियों को खरीदने के लिए। तो अशोक लीलैंड ने 4 जून 2019 को वाहन ऋण के लिए सर्वोदय लघु वित्त बैंक के साथ साझेदारी कर ली। संधि के तहत बैंक अशोक लीलैंड के ग्राहकों को भारत भर में ऑटो ऋण के लिए एंड टू एंड वित्तीय समाधान प्रदान करेगा। दोनों भागीदारों ने तीन साल के लिए रणनीतिक वित्त पोषण साझेदारी में प्रवेश करने के लिए एक प्रारंभिक समझौते पर भी हस्ताक्षर किए हैं। तो ये दोनों कंपनीज के बीच का ये डील है जो अपने बेसिकली ये बैंक और ये आपका कंपनी के प्रोडक्ट को खरीदने के लिए बैंक जो है कस्टमर को लोन देगी। ठीक है, तो ये बेसिकली तीन साल का इन्होंने ये साइन किया है, तो इसके आगे अब इसके तहत अब इस पे काम होगा। ठीक है, so yes guys, that's it for today. Now it's time for question of the day. जाके बोला था कि सवाल पूछूंगी, तो आज का सवाल है who has been appointed as an electoral officer for BCCI's annual general meeting in June 2019। June 2019 में बीसीसीआई की आम बैठक के लिए किसे चुनावी अधिकारी नियुक्त किया गया है? एन गोपाल स्वामी, नवीन चावला, संदीप पाटिल या एम एस गिल। इन चारों में से एक है जवाब। आपको अगर आता है कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख दीजिए, नहीं आता कल की वीडियो देख करके जवाब पता करके फिर लिख दीजिए। So thank you so much for watching. PDF description box में है, ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा।
पीडीएफ जो है आपको रिवीजन में हेल्प करता है। और जैसा कि मैंने बोला था आपके लिए आने वाला है एक सरप्राइज़, तो डेफिनेटली हमारी कम्युनिटी पोस्ट पे बिल्कुल फॉलो करते रहें, बिल्कुल पैनी निगाहें बना के रखें हमारे BE BANKER के कम्युनिटी पोस्ट पे। बहुत जल्द आपके लिए एक सरप्राइज़ BE BANKER लेकर के आने वाला है एक्सक्लूसिवली सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो thank you so much for watching. हमारा ऑनलाइन नंबर, हमारा ऑफलाइन नंबर आपको स्लाइड पे दिख रहा होगा। हमसे जुड़ें, हमसे बात करें बेझिझक, हम आपकी हर कोशिश सॉल्व करें, हर आपका हर क्वेश्चन हम आंसर करने की कोशिश करेंगे, आपकी हर समस्या सॉल्व करने का हमारा प्रयास होगा। So thank you so much for watching. Stay tuned to BE BANKER for more such lessons daily.